हेलो फ्रेंड्स, KIRTI KIBAGIYA में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे येलो फ्रूट फ्लाई पर। हम बिगनर्स को, गार्डन लवर्स को जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है वो आती है हमारी बेल वाली सब्जियों पर, अमरूद पर और कुछ फलों पर, जिसमें कि येलो मक्खी आकर अपने अंडे दे देती है और हमारा फल सड़कर गिर जाता है। पहले मैं भी काफ़ी परेशान थी कि मेरे सारी लौकियाँ, छोटी-छोटी लौकियाँ आती थी और उसके बाद वो सड़कर उसमें कीड़े पड़ जाते थे और वो गिर जाती थी। इसके लिए मैंने फ्रेंड्स ये ऑनलाइन फ्रूट फ्लाई ट्रैप मंगाया है और एक घंटे के बाद ही इसमें इतनी सारी मक्खियाँ आ गई हैं। अब मेरा लौकी सड़कर नहीं गिरेगी। ये मैंने ऑनलाइन अमेज़ोन से मंगाया है। ये इसमें पाँच का सेट आया है। ये इसमें पाँच ग्लास, उनके ढक्कन और ल्यूर हैं। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। बहुत ही हम बिगनर्स के लिए बहुत ही यूज़फुल चीज़ है, क्योंकि हम लोग ऑर्गेनिक खेती करते हैं। ऑर्गेनिक खेती में हम अपनी सब्जियों पर कोई दवा छिड़कना नहीं चाहते। मैंने नीम ऑयल का भी स्प्रे करके देखा फ्रेंड्स, मुझे वो इतना अच्छा रिजल्ट नहीं लगा, क्योंकि हम एक दिन नीम ऑयल का स्प्रे करते हैं, दूसरे दिन येलो फ्रूट फ्लाई फिर से आकर हमारी चीज़ पर बैठ जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसके ल्यूर हैं और इसको सेट करना मैं भी आपको बताऊंगी। आपको भी अगर ये मंगाना है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। ये इसका ग्लास दिया हुआ है, इसमें ये होल बने हुए हैं जिससे कि मक्खी हमारी इसके अंदर चली जाएगी। और ये इसका कवर है, इसके साथ ये वायर दिए हुए हैं और ये इसका ल्यूर है। तो मैं आपको बताती हूँ कि इसको कैसे यूज़ करना है। ये देखिए, इसके अंदर ये फॉइल पेपर में रैप है, इसको ओपन करके ये इसमें एक होल दिया हुआ है जिसमें से हमें ये वायर से इसको बांधना है।
इस तरह से थोड़ा सा तार निकाल के इसमें से और इसको अलपेटे दे के बंध जाएगा आराम से। बाकी तार को हम इस ग्लास में से यहाँ से खोल दिया हुआ है, यहाँ से हमें इसको बाहर निकालना है और ऐसे इसको हम पेड़ पे बांधेंगे। ये साइड हमारी नीचे आएगी, इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं या ऐसे सूखा भी रख सकते हैं और इसको बंद कर देना है। बस इसको फिर हम इस तार से अपने बेल के आसपास इसको बांध देंगे। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, आपके किसी काम की है तो फ्रेंड्स प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।